ग्लोबल इंडेक्स में 1 जून से कुछ बदलाव लागू होंगे, इसमें किसकी होगी एंट्री, कौन से शेयर होंगे बाहर, ये जानने के लिए यतिन के पास चलते हैं। यतिन, गुड आफ्टरनून, बताइए।
गुड आफ्टरनून। जो मुख्य शेयर्स हैं उसके बारे में सबसे पहले बात करते हैं क्योंकि यहाँ फोकस रहेगा। अगर हम एडिशंस की बात करें और इंक्लूजन जो फ्रेश हुए हैं, वहाँ PB fintech, Sundaram finance, NHPC, इन सभी स्टॉक्स में 200 से 250 मिलियन डॉलर्स के आसपास की बाइंग देखने को मिलेगी और ये बदलाव जो है कल आपको आखिर के आधे घंटे में होते हुए नजर पड़ेंगे। तो जो लिस्ट है इसको सेव कर लीजिए, कल यहाँ दमदार एक्शन आपको देखने को मिल सकता है क्योंकि कल एडजस्टमेंट डेट है। इसके अलावा एनएचपीसी, फिनिक्स मिल्स और इंडस टावर्स, ये तीन शेयरों पे भी खास नजरें रहनी चाहिए क्योंकि ये मेजर इनफ्लो कैंडिडेट्स हैं जहां आपको बाइंग देखने को मिलेगी। तीन स्टॉक्स जो एक्सक्लूड हुए हैं, बर्जर पेंट्स, आईजीएल और पेटीएम, ये तीनों स्टॉक्स में आपको थोड़ी बहुत सेलिंग देखने को मिल सकती है। और अगर हम स्पेसिफिकली बात करें बर्जर पेंट्स और आईजीएल की, तो यहाँ लगभग लगभग हज़ार करोड़ के आसपास की सेलिंग एक्सपेक्टेड है। वेटेज कौन से कौन से स्टॉक्स का ऊपर गया है वो देखना भी जरूरी होगा। AU small finance bank, Vedanta, Lodha developers, Zomato, Polycab, ये पांच ऐसे स्टॉक्स हैं जहां आपको नेट बेसिस पे इनफ्लो आता हुआ दिखाई पड़ेगा 50 से 90 मिलियन डॉलर्स की रेंज में। और सबसे ज़्यादा आपको मोमेंटम शायद कल एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक और वेदांता जैसे काउंटर्स में आता हुआ नजर पड़े एमएससीआई की बाइंग के चलते। वेटेज चार स्टॉक्स का डाउन हुआ है, ICICI Lombard, Dabur, Jubilant food works और पीआई इंडस्ट्रीज। तो ये तीन स्टॉक्स थोड़े बहुत प्रेशर में रहने की आशंका है। तो ये वो मेजर फ्लोज है जो आज जो फोकस में रहेंगे और कल आधे घंटे में एडजस्टमेंट होते हुए दिखाई पड़ेंगे एमएससीआई की बाइंग सेलिंग की वजह से।
कल लास्ट आवर ऑफ ट्रेड में पूरा एक्शन बनता दिखाई देगा। जुबिलेंट अभी तो चलना शुरू हुआ था और ये थोड़ा सा अब एक ओवरहैंग आता हुआ दिखाई देगा, लेकिन जोमैटो जैसे ट्रेड्स, आपके पीबी फिनटेक जैसे ट्रेड्स, ये new age economy stocks, Ashish, exposure बढ़ा रहे हैं आप लोग आजकल?
देखिए, जोमैटो पे तो हम काफ़ी पॉजिटिव है और इस पे हमारा एक्सपोजर भी काफ़ी बना हुआ है और हमारा मानना है कि ऑर्गेनिक ग्रोथ आप देखेंगे तो 40% के आसपास की आएगी। ब्लिंकिट का जो बिजनेस है वो बहुत, हमने जो तीन क्वार्टर की एक्सपेक्टेशन की थी वो उससे बहुत पहले आपके ऑपरेटिंग लेवल पे प्रॉफिटेबल हो गया और हमें लगता है कि वहाँ पर पे एक बहुत बड़ी ग्रोथ ट्रेजेक्टरी मिलेगी। In fact size of opportunity के टर्म्स में भी आप देखें तो जो बिजनेस है जो काफ़ी बड़ा है ई कॉमर्स का as compare to food delivery. तो मेरे हिसाब से जोमेटो तो बिल्कुल इस डिप पे इसको देखना चाहिए। डिस्क्लोजर है कि स्टॉक हमारे पोर्टफोलियो में, पर लेवल्स की मैं बात करूं तो मेरे हिसाब से 170 से 180 का जो जोन है वो एक बाइंग जोन है और स्टॉक इवेंचुअली मैं समझता हूँ ढाई सौ रुपये के ऊपर जाता हुआ मुझे आने वाले तीन से पाँच छः महीनों के अंदर में नजर आता है।
Okay, meanwhile.